पहले जो माता थी वो निर्माता हुआ करती थी जो बच्चे थे उनसे पहले उनकी माता का नाम लिया जाता था कोशल्या नंदन राम, देवकी नंदन कृष्ण तो क्यों? क्योंकि माता पहले निर्माता हुआ करती थी माता अपने बच्चे का पहले से निर्मान करती थी, उसको स्कूल से पहले माता पूरे शिक्षा दे दिया करती थी, अब माताई फॉन दे दिती हैं कि रोएगा अचल ये वाला फॉन पकड़ ले, तो गलती तो माता पिता की खुद की है, हमें चाहिए कि अपने बच्चो को चोटी चोटी चीज़े तो एटलिस सिखाएं, एक बच्चा जो तीन साल का मदर से जा रहा है, उसको पूरी आयते याद है कि आपको नहीं लगता कि आपके बच्चे को भी घीता के 10 श्लोक तो कम से कम आने चाहिए, एक श्लोक तो आना चाहिए, कम से कम इतना तो पता हु जड़वाये, बताईए कि जो कुछ भी आज तुम्हारे पास है, वो उस इश्वर की वज़े से है, ये बताईए उसको, संस्कार तो माता पिता ही देंगे, और कोई इसका जिम्मेदार नहीं है अगर बच्चा किसी और दिशा में जा रहा है, जब बच्चा बड़े हो के लग जिहाद की चक्कर में फस रही है